हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं आप लोग अच्छी होंगे तो आज के इस वीडियो में डिसकस करने वाले आज जो एक्जाम हुआ है इंडिया नेवी ट्रेट्समें का 13 अप्राइल 2019 यानि कि आज की डेट में फर्स सिप्टम में और सेकंड सिप्टम में उन अब लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेट कलर के बटम क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें वगल में ही आपके वेल आइकान होगा जब आप इसे आउन करते हैं तभी मेरे नए वीडियो के नोटी वेकाशन आप सबी लोगों तक आसानी से पह करके कमेंट बॉक्स में शेयर कर दें जिससे मैं एक वीडियो बना सकूं और उन वीडियो में सारे किस कोशन के सलूशन मैं आपको प्रवाइट करा सकूं इससे होगा यह कि जो भी कल की डेट में और शेज्वाइब का एक्जाम है उनको भी इस वीडियो के माधिम से जितने भी कोशन याद हो एक याद हो दो याद हो तीन याद हो या पांच याद हो या दस याद हो जितने भी कोशन आपको याद हो करके कमेंट बॉक्स में सेयर करते हैं उस पर मैं एक वीडियो तुरंथ बना दूंगा तो सबसे पहले हम लोग first shift के question देखने है देखी दोस्तों first shift के कुछ ही question मिले है और second shift के भी थोड़ी मिले है जितने ही question students ने share किए वो ही question मैं आपको बताने बाला हूँ इस वीडियो में तो वीडियो को पूरा चरूँद देखें कि वह मेरी मा की पती की लड़की है तो वह मेरी क्या लगेगी तो इस कोश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है देखे दोस्तों जितना भी मैंने आपको पढ़ाया है उनमें से यह कोशन पूछे गए हैं अगर आपने मेरे वीडियो देखे होंगे और अच्छे से आपने तयारी की होगी तो आज का पेपर आपका अच्छा हुआ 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 क्यूंकि आज का जो पेपर का जो लेवल था erved था हाड नहीं था सेर्वल पेपर था इसमें को फोड़ी सी हार्ड थी मेह दोड़ी थी बता रहते हैं जो पेपर देखर आया है चलिए एकट लिंग के चोस्च से पड़ाए के हुड़ता है की प्रमारु की संख्या कितनी होती यह पूछा क्या था हाँ ुच्छे परिव पहचान परदान करता है अर्थात परमाणु क्रमाण। हर परमाणु का अलग होता है अता इसके आधार पर हर परमाणु को पहचान मिलती है। परमाणु क्रमाण। जड और नेट्रॉन की संख्या के योग को उस परमाणु का परमाणु भार कहते हैं। चुकि स्तामान अवस्ता में अर्थात परमाणू पर कोई आवेस ना हो तो इस इस्थित में इलेक्ट्रॉन और प्रोटानों की संख्या बराबर होती है। इस इस्थित में परमाणू कर्मान का मान इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होता है। किसी भी परमाणू में प्रोटाउन की संख्या अलग-अलग हो सकती है। जब एक ही प्रकार के परमाणू में अलग-अलग न्योट्राउन की संख्या पाई जाती है तो इन परमाणू को आइसो टोप कहते हैं। किसी भी परमानू के लिए प्रमानु भार की गड़्णा निव परकार से कर सकते हैं इस sı परमानू भार बराबर में प्रोटोन प्लस नूड्राउं आइसो टोब पार्मानू में प्रमानू क तो समान होता है अर्थार उनके प्रोटान की संख्या होती है इसलिये इन्हें आईशिव टू परमाणु कहते हैं किषी si problem को आभरत द्यानिक में रखने के लिए उस परदु के भौतिक और रासानिक गुरूं को ध्यान में रखा जाता है लेकिन समयनता देखें तो आवर सानिमे तक्तों को उनके बरते परमाणु कुराओं के रूम में लिखते हैं अब देखिए परमाणु कुराओं की परिवासा किसी परमाणु के नाविक में उपस्तित प्रोटानों की संख्या को ही परमाणु कुराओं कहते हैं मैं पिछली बार साइंस के करीब 5 मास्टर वीडियो अपलोड किये थे उन में से ही कोशन पोचे गए हैं साइंस के अब देखिए अगला कोशन था कि प्रोटानों की संख्या कितनी होती है यह कोशन पोचा गया था इसके बारे में जान लेते हैं प्रोटान भी एक प्रावर्णी कड़ है जिस पर धनात्म कावेश उपस्तित होता है प्रोटान को पी प्लस चिर्म द्वारत गरसाया जाता है प्रोटान वर न्यूट्रान नावी के अंतर पाया जाता है जबकि इलेक्ट्रान नावी के चार और चक्कर लगाता है या यादर एरो इंडिया सो 2019 कहां पर हुआ था तो एरो इंडिया सो 2019 बैंगलूरू में हुआ था कमेंट बॉक्स में उडिसा भी काफी लोग बच्चे बता रहे थे लेकिन आंसर इसका बैंगलूरू होगा उडिसा नहीं होगा अब देखिए अगला कोशन था कि भारत और म्यामार के बीच असायोग अंदुलान कब हुआ था तो यह हुआ था 1920 में इसके बारे में भी जान लेते हैं इसके जवाब में गांदी जी ने देश भर में रॉलेट एक्टे खिलाफ एक अभियान चलाया उत्तरी और पश्मी भारत के कस्बों में चारो तरफ बंद के समर्थ में दुकानों और स्कूलों के बंद होने के कारां जीवन लगवक ठैरा सार रह गया पंजाब में विसेश रूप से कड़ा विरोध हुआ जहां के बहुत से लोगों ने यूद में अग्रेजों के पच्च में सेवा के थी और अपनी सेवा के बदले में इनाम की उपेचात कर रहे थे लेकिन इसकी जगे उन्हें रॉलेट एक्ट दिया गया पंजाब जाते स ने एक राष्ट बादी सवा पर गोली चलाने का होकुम दिया तब जलीवला वाख हत्याकांड के नाम से जाने गए इस हत्याकांड में लगवक एक हड़ार लोग मारे गए और सोला सो से सत्रा सो लोग खायर हुए इसमें अगले कोर्शन की बढ़ते हैं खेलो इंडिया कहां पर संपन हुआ तो खेलो इंडिया ये पूर्णे में संपन हुआ चली इसके बार में जान लेते हैं महाराश्ट ने कुल सबसे अधिक 85 गोल्ट 62 सिल्बर और 281 ब्रॉंज मे तो दूसरी नमबर पर रहा हरियाणा इसने पुल 178 पतक जीते और इसके खाते में 62 गोल्ट 56 सिल्बर और 60 ब्रॉंज आए तो पहले नमबर पर महाराश्ट और दूसरी नमबर पर हरियाणा और ये कहां पर आयो जित किया विया पूर्णे में इतनी जानकारी आपको मिल ज इसमें कोटास की बहुत जाला होती है लेकिन पराया इसे काली कपास मिठी कहती है क्योंकि इसमें कपास की खेती जाला होती है काली मिठी मूखेता महरास्त, करनाटक, गुजराद और मद्द परदेश में पाई जाती है और इस मिट्टी में कार्मनिक पदार्थों की अधिक्ता होती है अगला कोशन था कि इंपेक्स 2018-2019 क्या है यह होचा गया था कोशन आपका अगला कोशन था कि सत्यागरे आंदूरान कमों से संग में हुआ है इसके बारे में जान लेते हैं गांदी जी के नेतुत में भारत में किया गाई यह पहला सत्यागरे था अब देखी अगला कोशन था कि खेल यूथ मौसब 2019 यह कहां आयूजिक किया गया देखते हैं इसके बार जान लेते हैं सिफ चरपती स्पोर्स कॉंप्लेस में महाराष्ट के मुख मंत्री दिविंट फर्मिटीज और केंदरी खेल मंत्री राजबर्दन से काटव की मौसदिग में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का अध्कारिक तूर्प गाटन हुआ तो यह इसका जो मौसब जो आयोजिक किया है यह कांपर हुआ यह महाराष्ट ने हुआ यह आपको पतावना चे हो रही हो अगले कोर्शन की बढ़ते हैं अगला कोर्शन था कि चांद इखुली हवाँ में रखने पर किस रंकी हो जाती है इस कोर्शन कांसर आपको कमेंट बापने बताना है गड़ की बात करें तो आ तो देखे शेकर्डशन यहां से स्टाट हो जाते हैं सेकर्डशन था कि कि अक्तौमिक नंबर प्रोटाउन नीट्रॉन नंबर यह आपका कोशन पोचा गया था स्टेकर्डशन में में अब देखिए अगला कोशन था कि पाकिस्तान की परधान मंतरी कांउण है यह पोचा गया था तो पाकिस्तान के बारे में हम लोग विस्तार से जानेंगे तो देखिए पाकिस्तान के वर्तमान कुर्धान मंतरी है इमरान खान और पाकिस्तान के वर्तमान राष्टपती है आरिफ अलवी कौन है बर्तमान राष्टपती आरिफ अलवी और पाकिस्तान की राजधा और पाकिस्तान सब्द का पहली बार प्रियोग किस ने किया था तो पाकिस्तान सब्द का पहली बार प्रियोग किया था चोधरी रहमत अलीन तो दोस्तों पाकिस्तान से आप लोगों को इतनी जानकारी मिल जाती है तो आपको करना क्या है कि पाकिस्तान की प्रदार मंतरी और राश्पति राश्दानी और मुद्रा और पाकिस्तान सब्द को पहली बार किसे ने प्रियोग किया इतने कोशन को आप अच्छे से याद कर लिजे हो सकता है इन में से एक कोशन आपको कल की पेपर में मिल जाए अगले कोशन क्यों पढ़ते हैं अब देखिए अगला कोशन था कि पाकिस्तान भारत से कितने टाइम आगे पीछे है तो पाकिस्तान भारत से 30 मिनट आगे पीछे है यादि कि 30 मिनट का टाइम डिफ्रेंस है पाकिस्तान से भारत का अब देखिए अगला कोशन था कि सिंगापूर के प्रधान मंत्री कौन है तो सिंगापूर के बार में भी हम लोग विस्तार से जानेगे तो देखिए सिंगापूर के बरतमान प्रधान मंत्री है ली सियन लूंग कौन है याद कर लिजिए सिंगापूर के प्रधान मंत्री है राश्पती कौन है तो सिंगापूर के राश्पती है हलीमा यापकूर और सिंगापूर की राजधानी क्या है तो सिंगापूर की मुद्रा क्या है तो सिंगापूर की मुद्रा है सिंगापूर डॉलर तो सिंगापूर से आप लोगों को इतने कोशन मिल जाते हैं पूछा यह प्राफती राजधानी और मुद्रा अच्छे से याद कर लीजिए हैं हो सकता है आपको कोशन में से मिल जाए मैं सबी श्रोट्स को फिर से बोल देना चाहता हूं कि थर्ड सिप्ट के प्लीज फिलिज आप लोग कोशन सेर कर दीजिएगा जिससे कि मैं अगला वीडियो राष्टे उगान कहां पर इस्तित है तो देखिए काजी रंगा राष्टे उगान ये आपके असम में इस्तित है काजी रंगा राष्टे उगान ये क्यों परसित है तो काजी रंगा राष्टे उगान ये एक सिंग वाले गैंडे के लिए परसित है एक सिंग वाले गैंड उपखंड तथा दूसरा गोला घाट जिले का बोका घाट उपखंड सामिल है काजी रंगा राश्टे उगान 378 किलो मीटर से 246 वर मीटर को कवर करता है यह एक वैश्विक गिरास से स्थल है इस पार्क में एक सिंग बाले गैंडों की विश्व की दो तिहाई आवादी यहा पूछा जाए और 2006 में इसे एक टाइगर रिजर्व खोषिद किया गया था इतनी जानकारी आप लोगों को काजी रंगा राश्टे उगान से मिल जाती है अगर पूछा जाए कि काजी रंगा राश्टे उगान क्यों परसिद्ध है तो यह सिंग वाले गैंडों के लिए प एक पूछे का यह जैए तो तो आज का पर आप लोगों का अच्छा हुआ हुए ने आपको पड़ाया है उनमें जाए को और पर बढ़ते हैं यह आपका मैंतक कोशन की और बढ़ते हैं कि दो अनुपात तीन चार में की वित्प्रमापाती है इस question का अंसर आपको comment box में बताना है क्या अंसर सही होगा अगला question था कि हाली में किस भारतिय गेंदवाज पर पर्तिवन्द लगाया गया है इस question को भी मन्याखो कराया है current verse में यदि आपने current verse का video देखा होगा तो उसमें आपको question मिल जाएगा यदि हम मेरे वीडियो continue देखते होंगे तो आज का paper सभी बच्चों का अच्छा हुआ होगा तो हाली में अमबाती राइडू पर पृतिबंद लगाया गया है तो चलिए इसके बाले को जान लेते हैं भारती क्रिकेट के हरपर मौला किलाडी अमबाती राइडू की गेंद बाजी पर अंतर राष्टे क्रिकेट परिशाथ आईसीसी ने पृतिबंद लगा दिया है दरसल हाली में भारत और राष्टेज़ा के बीच सिद्दी में खेले गए पहले बंडे मैच में अमबाती राइडू के गेंद बाजी एक्सेन को संधिस पाया गया है इसके बाद आईसीसी की ओर से इस पर कारवाई करते हुए राइडू को चोधे दिनों के भीतर अपनी गेंद बाजी एक्सेन का परिच्ण देने का निर्देश दिये गए लेकिन राइडू इसके लिए आईसीसी की समझ पेस नहीं हुए सोंबार को आईसीसी ने कड़ा रुक अपनाते हुए अंतर राज्टी मैचों ने राइडू की गेंद बाजी पर प्रतिवंद लगाने का फर्मान सुनाया है तो इतनी जानकरिया आप लोगों को इस कोशन से मिल जाती है देखिए अगर वीडियो अच्छा लगावा आप लोगों को तो प्लीज हमारे चनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करती है अगले कोशन के रूब बढ़ते है अब यह है अग्याद ए अपिष्ट पूचा गया था इस पेलेंग से आफ पूचे गयाते है और पैसिज ग्रामर से पोचे गयाते है और से से भी कोशें पूचे गयाते है इग्लिज से से इतना टच कूआ है आपका